Welcome, good morning all dear friends and student. If you are new to this channel then subscribe and press the bell icon. जैसा कि देख रहे हैं आज की क्लास में हम कक्षा सेवन की गणित पाठ्य पुस्तक प्रश्नावली 13.2 का अध्ययन करेंगे और ये क्वेश्चन नंबर देख रहे हैं 10 आपके हैं बच्चों। दी गई आकृति 10 में से ए बी समांतर सी डी है और कोण एम सी डी बराबर 135 डिग्री है, तो एक्स का मान निकालिए। यहाँ पर आपका एक्स है, इसका कहता मान क्या होगा, इसको निकालने के लिए कहा रहा है। तो ये ऐसी आकृति जब है तो इसको हम निकालेंगे कैसे, तो यहाँ से इसको क्या करते हैं, एक डॉट लाइन को हमने खींच देते हैं। ये आपका रेखा हो गया एम और एन हो जाता है। बच्चों ध्यान दीजिए, तो रचना में हमने क्या क्या मिला दिया, इसको ध्यान से इसको देखिए। तो रचना में हमने क्या किया, यहाँ पर एम और एन, एम एन समांतर है, किसका समांतर है, तो ए बी का समांतर है। तो यहाँ पर लिखिए एम एन समांतर है ए बी और समांतर क्या है, सी डी का है। तो ये आपका हो गया सी डी। ये सभी हमने क्या, ये एक रचना को हमने इंडिकेट किए, तो वही इसमें हम लिखे। अब यहाँ पर लिखिए बच्चों, चूंकि ए बी, ए बी समांतर है एम एन, यानी ये ए बी रेखा है एम एन के समांतर में है। अब यहाँ लिखिए ए बी समांतर है एम एन है, कोई दिक्कत नहीं है। तथा इसमें से अब और क्या क्या जोड़े वो लिखना है। तथा बी एम, तथा बी एम ये क्या है, ये तिर्यक छेदी रेखा है, एक तिर्यक छेदी रेखा है। यहाँ तक कि कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये बी एम जो है ये आपका एक तिर्यक छेदी रेखा है जो इसको काटती है। अब यहाँ लिखिए कोण ए बी एम, लिखेंगे कौन ए बी एम, ये लिखेंगे ए बी एम, फिर लिखेंगे एम सी डी लिखेंगे, कोण ए बी एम प्लस कोण बी एम एन, ये दोनों को यदि जोड़ते हैं तो कितना होता है आपका 180 डिग्री होता है। 180 डिग्री क्यों होगा, क्योंकि अंतःकोण के कारण, अंतःकोण युग्म से, यानी ये क्या है, अंतःकोण युग्म में ये दोनों क्या है आपस में जोड़ा है, कोण ए बी एम और ये बी एम एन, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ देखिए कोण ए बी एम का वैल्यू कितना है, ए बी एम का वैल्यू 120 है, तो यहाँ पर लिख लीजिए 120 डिग्री प्लस ये कोण तो मालूम नहीं है, इसको एज ए लाइक यहाँ पर लिख दीजिए बी एम एन और इक्वल टू कितना होगा 180 डिग्री यहाँ पर हो गया। अब यहाँ देखिए इसको हमको निकालना है, इसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर लिखिए कोण B M N equal to 180 है, तो यहाँ पर लिखिए 180। अब ये घटा देंगे, इधर आएगा बराबर के चिन्ह में 120 डिग्री हो जाएगा। अब इसको घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, तो ये आपका 60 बीस अस्सी, तो ये 60 डिग्री हो जाएगा। यानी कोण बी एम एन का वैल्यू कितना हो गया 60 डिग्री।
आगे बढ़ते हैं, चलिए देखिए पुनः इसको हम क्या करेंगे, पुनः लिखिए यहाँ पर एम एन, एम एन समांतर है सी डी, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब तथा इसमें से क्या है, तथा सी एम, ये जो देख रहे हैं सी एम है, ये तिर्यक छेदी रेखा, जैसे ऊपर में इसको लिखे जस्ट वही लिखेंगे। सी एम क्या है, तिर्यक छेदी रेखा है, ये आपको लिखना है, तिर्यक छेदी रेखा है, ठीक है। अब यहाँ लिखिए इसमें क्या आता है। अब यहाँ देखते हैं कि कोण एन एम सी प्लस कोण डी सी एम, ये जो देखते हैं कोण एन एम सी, ये है कोण एन एम सी कितना डिग्री आपका बन रहा है, ये कितना है, कोण सी डी एम कितना बन रहा है, ये हमको देखना है। चलिए इसको निकालते हैं, कितना निकलेगा आपका, ये आपका क्या हो गया 180 डिग्री होता है, यहाँ तक आप जान रहे हैं। ये क्यों 180 हुआ, क्योंकि अंतःकोण, अंतःकोण युग्म से जैसे वन में बनाए उसी तरह टू में इसको बनाए, फर्स्ट पार्ट का यहाँ से बनाए, सेकंड पार्ट का यहाँ से इसको बनाएंगे। अब यहाँ देखिए कोण एन एम सी, कोण एन एम सी मालूम तो नहीं है, यहाँ देखिए कोण एन एम सी प्लस ये जो कोण है तो इस कोण का वैल्यू कितना है आपका, देखिए यहाँ पर कोण डी सी एम, तो ये आपका है 135 डिग्री, यहाँ पर लिखेंगे इक्वल टू कितना हो जाएगा 180 डिग्री। अब देखिए कोण एन एम सी का वैल्यू निकालना है तो यहाँ पर कोण N M C equal to क्या हो जाएगा 180 डिग्री, ये बराबर के साइड में जाएगा तो 135 डिग्री हो जाएगा, और इक्वल टू जब हम घटा देंगे तो कितना हो जाएगा आपका 45 डिग्री हो जाएगा। यानी यहाँ पर देखिए कोण बी एम एन का वैल्यू 60 डिग्री, कोण एन एम सी का वैल्यू हो गया आपका 45 डिग्री। अब आते हैं यहाँ पर देखिए, जब आपसे एक्स का वैल्यू निकालने के लिए कहा रहा है तो हम एक्स का वैल्यू अब हम फाइंड आउट कर सकते हैं। यहाँ पर लिखेंगे कोण बी एम एन प्लस कोण एन एम सी, ये कितना होगा ये हमको मालूम नहीं है। चलिए इसको यहाँ लिख लेते हैं, कोण बी एम एन और यहाँ है प्लस कोण एन एम सी, तो ये कोण बी एम एन का वैल्यू आपका है 60 डिग्री, जो आप अभी यहाँ पर निकाले 60 डिग्री, और N M C, N M C का वैल्यू कितना निकला 45 डिग्री, तो यहाँ पर लिखिए प्लस 45 डिग्री इक्वल टू दोनों को यदि जोड़ते हैं तो कितना हो जाता है 105 डिग्री। प्यारे बच्चों यही आपका भी आंसर हो गया, जो कि x का मान यहाँ पर निकालने के लिए कहा रहा था, तो x का मान कितना हो गया आपका 105 डिग्री। जैसा कि देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर 11 आपके पास है, दी गई आकृति में सी डी समांतर है ई एफ, यानी ये सी डी है और ये ई एफ है, ये दोनों क्या है, ये समांतर रेखा है। तो x तथा कोण ए जी डी का मान ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर जैसे x आपका दिया टू एक्स है, तो इसका वैल्यू क्या है, जबकि कोण ए जी डी, कोण ए जी डी का मान ये आपका दिया हुआ है, तो इसको कैसे निकालेंगे, चलिए इसको ध्यान से इसको देखते हैं।
तो यहाँ क्या है, सी डी और ई एफ समांतर है। तो पहले यहाँ पर लिख लीजिए, यहाँ पर हल की शुरुआत कर रहे हैं, यहाँ पर हल लिखिए। अब यहाँ लिखिए सी डी क्या है आपका, सी डी जो है ये समांतर है किसका, ई एफ का। तो यहाँ पर लिखेंगे सी डी समांतर है ई एफ का। अब यहाँ पर लिखिए कौन डी जी डी और जी और एच, डी जी एच यहाँ पर लिखेंगे। तो यहाँ पर लिख लेते हैं कौन डी जी एच प्लस कौन सा कोण है, कौन हो गया जी एच एफ इक्वल टू, यदि दोनों को हम जोड़ते हैं तो कितना होता है आपका 180 डिग्री होता है। 180 डिग्री क्यों हुआ, क्योंकि अंतःकोण युग्म के कारण। ये क्या है, अंतःकोण युग्म के कारण। चलिए अब यहाँ पर क्या क्या वैल्यू है, कोण डी जी एच में क्या है, थ्री एक्स प्लस टेन है, तो यहाँ पर लिख लेते हैं थ्री एक्स प्लस टेन। उसके बाद यहाँ प्लस है तो यहाँ प्लस चिन्ह देंगे। उसके बाद इस कोण की वैल्यू कितना है, टू एक्स है, तो यहाँ पर लिखेंगे टू एक्स लिखेंगे, इक्वल टू कितना लिखेंगे, वन हंड्रेड एट्टी लिखेंगे। अब यहाँ देखिए इसका सॉल्यूशन करेंगे। सॉल्यूशन करने के बाद यहाँ पर देखिए तो यहाँ थ्री एक्स है, यहाँ टू एक्स है, दोनों तो ऐड हो जाएगा, तो तीन दो कितना हो जाएगा, फाइव एक्स हो जाएगा। Five x plus ten equal to one hundred eighty हो जाएगा। इसलिए five x equal to one hundred eighty और ये माइनस हो जाएगा, टेन हो जाएगा, कितना होगा वन हंड्रेड सेवेंटी हो जाएगा। वन हंड्रेड सेवेंटी जैसे आ गया तो यहाँ पर देखिए हम क्या करेंगे, अब x का वैल्यू निकालेंगे। x का वैल्यू जैसे निकालेंगे, यहाँ आपका गुना में है, क्या हो जाएगा, ये आपका भाग में हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए यदि इसको हम भाग देते हैं, 170 में 5 से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा आपका, 34 हो जाएगा, यानी x इक्वल टू कितना हो गया, 34 हो गया। अब आते हैं इसका देखते हैं कि आखिर इसका क्या बता रहा है। फिर यहाँ पर लिखेंगे पुनः, अब यहाँ लिखिए कोण ए जी डी, एक्स का वैल्यू मेरा निकला 34। अब यहाँ लिखिए कोण ए जी डी बराबर है क्या, कोण जी एच एफ। ये क्या है, ये संगत कोण है, ये क्या है आपस में संगत कोण है, इस चीज़ को आप जान रहे हैं। अब यहाँ लिखिए कोण ए जी डी बराबर कितना है, टू एक्स आपका यहाँ पर दिया हुआ है, टू एक्स है। अब यहाँ पर देखिए कोण A G D equal to two गुना लिखेंगे, एक्स का वैल्यू कितना निकला, चौंतीस निकला है, तो यहाँ पर चौंतीस लिख लीजिए। अब यहाँ लिखिए कोण A G D equal to चौंतीस गुना दो करने कितना होगा, अड़सठ हो जाएगा। प्यारे बच्चों यही आपका आंसर हो गया। बारह नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं, दी गई आकृति में एल समांतर एम है, ये एल रेखा है और ये आपका एम रेखा है। तो यहाँ का रहा एक्स का वैल्यू ज्ञात करें, कैसे हम निकालेंगे, तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, लेकिन ध्यान से इसको देखिए। चलिए इसको यहाँ पर बनाते हैं, यहाँ पर यहाँ पर सॉल्यूशन के साथ यहाँ पर लिखते हुए चलते हैं। जैसा कि यहाँ देख रहे हैं, लिखिए हल। तो यहाँ पर हम शुरू कर रहे हैं। तो यहाँ पर क्या क्या है, एल समांतर एम है, यहाँ पर लिखिए एल समांतर एम है। तो यहाँ पर लिखेंगे three x minus fifteen equal to टू एक्स प्लस फाइव, जो यहाँ पर दिया है बस उसी को लिख रहे हैं। अब यहाँ क्या लिखेंगे, थ्री एक्स माइनस, अब एक्स एक तरफ ले आएंगे, टू एक्स, अब यहाँ फाइव है और ये आपका प्लस हो जाएगा, फिफ्टीन हो जाएगा, क्योंकि बराबर के इस साइड में आएगा तो तीन में दो घटाएंगे कितना होगा, एक्स होगा, तो एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा यहाँ पंद्रह और पाँच जोड़ेंगे तो बीस हो जाएगा। प्यारे बच्चों यही तो आपका आंसर हो गया। देखिए कितना ही सरल ढंग से आपको बता दिए, ये आपका जो है बारह नंबर क्वेश्चन बहुत ही हल्का था। जैसा कि देख रहे हैं अब तेरह नंबर क्वेश्चन आपका कार्य है, दी गई आकृति में ये इस तरह से इंटरफेस दिखाई दे रहा है जिसमें कोण बी पी ओ बराबर एक सौ पच्चीस डिग्री, कोण पी ओ क्यू बराबर एक सौ पंद्रह डिग्री है, तो एक्स का वैल्यू कहाँ रहा है, यहाँ पर जो एक्स है इसका वैल्यू क्या होगा ये बताइए। चलिए घबराने की कोई बात नहीं है, इसको समझते हैं और बनाने का प्रयास करते हैं। तो यहाँ पर जो जो समांतर रेखा है प्यारे बच्चों उसको लिखा करेंगे। तो यहाँ पर लिख लीजिए ओ आर, ओ आर समांतर है ए बी का, ओ आर समांतर है ए बी का, और ये भी समांतर है सी डी का। जैसे देख रहे हैं ये आपका क्या है, ये सभी क्या है आपस में समांतर रेखा है जो आपके पास ये दिखाई दे रहा है। तो इसको यहाँ से यहाँ तक यदि हम मिला लेते हैं ये क्या हो जाता है, एक रेखा भी खींचा जाता है। तो चलिए इसको आगे का सॉल्यूशन को बनाते हुए चलते हैं। यहाँ पर लिखेंगे कोण B P O, B P O plus कोण P O R equal to कितना होगा, एक सौ अस्सी डिग्री होगा, जैसा कि आपके पास इंटरफेस दिखाई दे रहा है। और ये क्या होता है, अंतः कोण के युग्म से, अंतः कोणों के युग्म से, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर लिखेंगे कोण बी पी ओ कितना है, कोण बी पी ओ आपका है एक सौ पच्चीस डिग्री है, और कोण पी ओ आर क्या है ये मालूम नहीं है, इक्वल टू ये कितना होगा एक सौ अस्सी डिग्री। यहाँ तक समझने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब यहाँ पर देखिए कोण पी ओ आर को बाहर कर देते हैं, यहाँ पर लिखिए कोण P O R equal to एक सौ अस्सी डिग्री माइनस एक सौ पच्चीस डिग्री। तो इसको यदि घटाएंगे तो कितना हो जाएगा आपका पचपन डिग्री हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए कोण पी ओ क्यू को अब निकालेंगे, यदि ये हमारा पचपन डिग्री आ गया, पी ओ आर आ गया, अब इसमें क्या निकालेंगे कोण पी ओ क्यू, कोण P O Q equal to क्या होगा, कोण पी ओ आर प्लस कोण आर ओ क्यू। अब यहाँ पर देखिए अब कोण पी ओ क्यू का वैल्यू कितना है, एक सौ पंद्रह डिग्री है। यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर साफ लिखा है, यहाँ देख रहे हैं ये आपका कितना है एक सौ पंद्रह डिग्री का है। तो चलिए इसको आगे का सॉल्यूशन भी करते हैं, एक सौ पंद्रह डिग्री और कोण पी ओ आर, कोण पी ओ आर का वैल्यू कितना है पचपन डिग्री, तो यहाँ पर लिखिए इसका पचपन डिग्री प्लस क्या हो जाएगा कोण आर ओ क्यू। अब ये देखिए कोण आर ओ क्यू जो है तो इसको यहाँ पर एक सौ पंद्रह है, चलिए एक सौ पंद्रह है, ये प्लस में है तो इधर जाके क्या हो जाएगा माइनस में हो जाएगा, इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका कोण आर ओ क्यू। अब जब 115 में 55 को घटाएंगे कितना हो जाएगा आपका, 60 डिग्री हो जाता है। और ये जो 60 डिग्री आपका हुआ क्या हो गया, ये कोण आर ओ क्यू हो गया बच्चों। अब यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर लिख सकते हैं कि क्या लिखेंगे, ध्यान इसको देखिए। यहाँ पर लिख लीजिए पुनः, यहाँ पर लिख लेते हैं पुनः। अब यहाँ लिखिए ओ आर समांतर है सी डी का। अब यहाँ पर लिखेंगे कोण आर ओ क्यू प्लस कोण O Q D equal to कितना होगा, 180 डिग्री होगा। अब कोण आर ओ क्यू का वैल्यू कितना निकला था, 60 डिग्री, और कोण ये तो मालूम नहीं है, कोण ओ क्यू डी कितना है ये मालूम नहीं है, तो इक्वल टू इसका होगा कितना, 180 डिग्री। इसलिए यहाँ क्या होगा, कोण O Q D equal to क्या हो जाएगा, 180 डिग्री, और ये माइनस हो जाएगा 60 डिग्री। जब इसको हम घटाएंगे तो कितना हो जाएगा आपका, 120 डिग्री हो जाएगा। यानी यहाँ पर देखा जाए तो कोण ओ क्यू डी की वैल्यू कितना हो जाएगा आपका, 120 डिग्री। प्यारे बच्चों यही आपका आंसर है। उम्मीद है बच्चों आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। ये सारे क्वेश्चन का सोल्यूशन हम अच्छी तरह से कर लिए और पिछले वीडियो को देखना चाहते हैं, ये सारे क्वेश्चन का हम सोल्यूशन कर चुके हैं और सारे क्वेश्चन को देखने के लिए प्लेलिस्ट बना दिए, वहाँ से भी जाके देख सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए हैं वहाँ से भी जाके देख सकते हैं। Thank you for watching my video.